नमस्कार मेरे साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब। आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए होगी। जितने भी साथी JNU MA HINDI कोर्स के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं 2022 के सत्र के अंदर, तो उनको ये जो वीडियो है देखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर आपको कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस आपको बताया जाएगा और कैसे आपको तैयारी करनी है, किन बुक्स से करनी है, वो सभी आपको बताया जाएगा। कैसे आपको फ्री क्लासेस लेनी है, कैसे मॉक टेस्ट करने हैं, वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो पे प्रोवाइड होंगी। दोस्तों बिल्कुल अगर आप चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को करेंगे अभी से सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर आपको J N U, D U, B H U और जामिया और एम यू से आने वाली कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी अप टू डेट मिलती रहेगी। और सी यू सी टी जो कि इस समय बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहा है, इसकी कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी आपको अप टू डेट हिन्दी साहित्य चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। बिल्कुल आप सभी हमारे चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं सभी इन्फॉर्मेशन को अप टू डेट पाने के लिए। बिल्कुल बात करें एम ए हिंदी का जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है 2022 में, उसमें एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए क्या टिप्स होंगी आप सभी को बता दूं। देखिए जो भी एम ए हिंदी की तैयारी कर रहा है जे एन यू के लिए, तो आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देखिए, बिल्कुल आप सभी को एकदम बेहतरीन तरीके से कंटेंट मिल जाएगा। और हमारे चैनल पर एम ए हिंदी की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस कराई जाती हैं, जिससे कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, दो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय एम ए हिंदी 2021 में जो कि एडमिशन हो चुका है, दो ऐसे स्टूडेंट्स हैं। बात करें दिल्ली विश्वविद्यालय में तो बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनका मैंने जो है आप सभी को बता ही नहीं सकता, क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत स्टूडेंट्स के कमेंट्स आते हैं कि भैया हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी में हुआ, इस कॉलेज में हुआ, तो बहुत हैं। तो आप सभी को TELEGRAM CHANNEL पर देखने को मिल जाएंगे कि हाँ दिल्ली विश्वविद्यालय में हमारे कितने बच्चों का एडमिशन हुआ है। समझ गए। जामिया में भी ऐसा ही है, बी एच यू में भी ऐसा ही है। और बी एच यू में बात करें कि एम ए पॉलिटिकल साइंस में जो ईयर वन आई है एक गर्ल्स की, वो भी हमारे चैनल से थी। उन्होंने मुझसे प्रिपरेशन की सारी टिप्स ली और सभी जानकारियाँ ली। वो भी बी एच यू में एम ए पॉलिटिकल साइंस में ईयर वन ऑल इंडिया रैंक एक आई है, वो भी हमारे चैनल हिन्दी साहित्य से थी। समझ गए। तो आप सभी को मैं बता दिया कंप्लीट प्रोसेस आपको कैसे मॉक टेस्ट लेने हैं। चैनल पे जाइए हिन्दी साहित्य 2.0, वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिलते हैं प्रति प्रतिदिन 9 बजे मॉर्निंग में। बात करें कि जो आपकी चैप्टर वाइज क्लासेस हैं वो हिन्दी साहित्य मेन चैनल, जो कि इस समय आप जो वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पे आपको प्रोवाइड होती हैं रात के 9 बजे। तो सुबह 9 बजे आपके मॉक टेस्ट होते हैं और 9 बजे आपको शाम को जो है आपके चैप्टर वाइज क्लासेस होती हैं। समझ गए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस है, ना कोई पेड कोर्स है ना कुछ है, बस आपको तैयारी करनी है और प्रॉपर नोट्स बनाने हैं। बात करें एग्जाम की प्रिपरेशन टिप्स के बारे में आपको बता दूं, जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि हमें हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको जो है प्रीवियस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर लगाने बहुत ज़रूरी हैं और टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो टाइम मैनेजमेंट कर लेगा वही एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेगा। और आपको मैं बता दूं, जो बच्चे जे एन यू की तैयारी कर रहे हैं उनको और अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर जो है सीटें बहुत कम हैं, 39 सीटें हैं, आप सभी को याद रखनी है, 39 सीटें, एक कम चालीस, उनतालीस सीटें हैं जो कि हर कैटेगरीज में अलग-अलग बांटी गई हैं। समझ गए। तो आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि बात करें ऑल ओवर इंडिया में बहुत ही मतलब बेहतरीन ये यूनिवर्सिटीज़ है। और कोस्ट की बात करें, इसकी जो मतलब फ़ीस की कॉस्ट की बात करें तो बहुत कम है। हॉस्टल फैसिलिटी बहुत अच्छी है। बात करें पढ़ाई की जो बात करें, पढ़ाई की फैसिलिटी बहुत अच्छी है और इसका बहुत अच्छा मतलब बैकग्राउंड है और एक अच्छी यूनिवर्सिटी से अगर आप जे में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको अच्छी सी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो एम ए हिंदी वाले आप सभी हमारे चैनल से जुड़ जाइए, आपको फुल यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ाई कराई जाएगी और आपको एक इंश्योर किया जाएगा कि हाँ आपका एडमिशन हो जाएगा। समझ गए? तो बिल्कुल आप सभी तैयारी कर सकते हैं। और जे में बात करें, जे में डेप्रिवेशन पॉइंट भी चलते हैं जो कि गर्ल्स और बॉयज़ के लिए दोनों के लिए अलग हैं, तो आपको एक वहाँ से भी एक जो है प्लस पॉइंट मिल जाएगा। समझ गए? डेप्रिवेशन पॉइंट कैसे आपको देखने हैं, जानने हैं, उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, चैनल पर जाके देख सकते हैं आप सभी। बिल्कुल बात करें कि आपको जो एग्ज़ाम ये होगा आपको कैसे क्वालिफाई करना है, आप सभी को कैसी एलिजिबिलिटी बनानी है और कैसे प्रिपरेशन करनी है, किन बुक्स से फॉलो करना है, तो उसके लिए चैनल पर जाके देख सकते हैं। मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई हुई जहाँ पर मैंने आपको बुक्स और कैसे उसकी पढ़ाई करनी है वो मैंने आपको बताया, किन किन बुक्स से करनी है वो इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया, ऑब्जेक्टिव किससे लगाना है और सब्जेक्टिव किससे पढ़ना है, चैनल पे देख लीजिए वो आपको मिल जाएगा। बाकी बात करें कि आपको जो एग्ज़ाम होने वाला है आपको कैसे फॉर्म मतलब आएंगे और कैसे आपको फिल करना है, क्योंकि बच्चों के कमेंट आए थे कि भैया जो सी you C T हो रहा है, C U C T U G में होगा पी जी में होगा। तो देखिए अभी जो है जे एन यू में केवल कमेटी डिसाइड करी गई थी और डिसाइड करते समय उन्होंने बोला था कि सी you C T लिया जाएगा 2022 में, पर नोटिस नहीं आया, कोई प्रेस रिलीज़ नहीं आई कि जे एन यू में सी you C T होगा यू जी या पी जी के प्रोग्राम में। समझ गए? तो कोई इन्फॉर्मेशन आई है। पर जैसे कि बात करें दिल्ली यूनिवर्सिटी में, जो कि 2021 बारहवें मंथ में, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने बोल दिया था कि हम यूजी के कोर्सेज में इस बार 2022 में एडमिशन लेंगे सी you C T के जरिए, पर जे एन यू में ऐसा कुछ नहीं बोला, बस केवल बोला गया है बस, और कहीं ये नहीं कहा गया कि मतलब होगा सी you C T होगा, पर पीजी का भी कंफर्म नहीं है। पर पीजी में आपको बता दूँ अगर सी you C T होगा तो पिछहत्तर और पच्चीस मार्क्स का, पच्चीस मार्क्स का आपका होगा कॉमन एप्टीट्यूड का पेपर, जिसमें कि G K, G S, current affair ये होगा, और मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश ये आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, और सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका जो है सब्जेक्टिव पेपर आएगा, डोमेन स्पेसिफिक सेट जो कि आपका एम ए हिंदी का होगा, उसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स के केवल आपके क्वेश्चंस होंगे। Negative Marking इसके अंदर होने वाली है। जे एन यू में इससे पहले Negative Marking आपकी नहीं है, जो कि आप एग्जाम देने वाले हैं, जो देते मतलब पिछले साल जो दिए थे स्टूडेंट 2021 में, वो Negative Marking नहीं थी, पर अगर 2022 में सी you C T लग जाता है पीजी के कोर्सेज में तो Negative Marking हो जाएगी। और 12 सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो पहले सी you C T करा रही हैं उन सभी को मैं देख के ही बता रहा हूँ, जो कि वहाँ पे सी you C T के जो एग्ज़ाम हुए वहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की Negative Marking थी और पच्चीस पचहत्तर का पैटर्न चला था, हंड्रेड क्वेश्चन आए थे, दो घंटे का समय दिया गया था सी you C T जो बारह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में हो रहा है। पर अब जो है फोर्टी फाइव सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके अंदर जो है सी you C T लिया जाएगा, जिसमें कि J N U, B H U, Jamia, D U, M U, A U, इन सभी को मर्ज कर दिया गया और सी you C T दो हज़ार बाईस के जो होने वाले हैं एडमिशन उनको सी you C T के जरिए ही लिया जाएगा। समझ गए?
बाकी एम ए हिंदी से कोई और इन्फॉर्मेशन लेनी हो मुझसे आपसे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मुझसे अगर आपको डायरेक्ट टू डायरेक्ट बात करनी है तो मेरी INSTAGRAM ID दी हुई है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप मुझसे डायरेक्ट टू डायरेक्ट बात कर सकते हैं। जो भी प्रिपरेशन की टिप्स लेनी है वो भी आप मुझसे ले सकते हैं। वैसे क्या अगर आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे तो आपको सभी इन्फॉर्मेशन अपडेट मिलती ही रहेंगी, चाहे आप JNU की तैयारी कर रहे हो या BHU की, DU की, किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की, समझ गए। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मैंने दे दी। बाकी कोई इन्फॉर्मेशन अगर मुझसे रह रही हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसका भी मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।